Hello everyone, welcome to iquanta. कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं कि अच्छे होंगे। दोस्तों, अब गिना गिना दिन आपके पास एक तरीके से रह गया है। ओनली एट मंथ्स अगर देखा जाए तो अब आपके पास बचे हुए हैं। तो इन आठ महीनों में हम किस तरीके से अपनी प्रिपरेशन करें, किस तरीके से अपनी रणनीति बनाएं कि हम आसानी से प्रीलिम्स को क्रैक कर जाएं और उसके साथ साथ मेंस भी हमारा बेहतर हो और फाइनल रिजल्ट भी हमारा आ जाए। तो इसके लिए आपको एक बेहतर रणनीति, बेहतर आपकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए जो ईच एंड एवरी सेक्शन, चाहे वो हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, इकोनॉमी हो, फिर उसके साथ साथ जियोग्राफी, करंट अफेयर्स, फिर आपका साइंस टेक का पोर्शन, इन्वायरमेंट, सारे सब्जेक्ट्स आपके कवर हो जाएं, मैनेज हो जाएं। हंड्रेड परसेंट तो पूरा कवर ही नहीं हो सकता। अगर कोई दावा करता है कि मैंने पूरा हंड्रेड परसेंट पूरा सिलेबस कवर कर लिया है, तो फिर कहीं ना कहीं ज़बरदस्ती का बोलना है या हवाबाजी करना है, क्योंकि आपसे ये पूरी उम्मीद भी नहीं की जाती या आप ऐसा कर सकते हैं कि पूरा सौ में सौ परसेंट सिलेबस आप कवर कर लें। और सौ में सौ करने की ज़रूरत भी क्या है, जितना करो हंड्रेड परसेंट करो, ठीक है। आप देखोगे तो फिफ्टी परसेंट, चाहे आपका प्रीलिम्स हो चाहे मेंस हो, प्रीलिम्स में भी आपको फिफ्टी परसेंट यानी सौ में दो सौ में आपको सौ नंबर अगर पा जाते हो तो आप अंदर हो पूरी तरीके से, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड परसेंट आप सेफ हो। कितनी कट ऑफ जा रही है देख रहे हो, अब तो अस्सी नब्बे तीस में आ गया है आपकी कट ऑफ। तो इसका मतलब कि आपको पचास क्वेश्चन ही सिर्फ सही करने हैं, पैंतालीस अड़तालीस से भी काम चल जाएगा आसानी से अगर आपके कटे पिटे इतने क्वेश्चन बन रहे हैं। तो फिर हमें पूरा एकदम सौ में सौ पूरा प्रोफेसर बनने की क्या ज़रूरत है, हाँ सौ में सौ अपना पूरी तैयारी करने की क्या ज़रूरत है। तो जितना आपका मैनेज हो जाए पूरा, अगर सेवेंटी परसेंट एट्टी परसेंट भी हम अपना सिलेबस कवर कर लेते हैं हंड्रेड परसेंट के साथ, ठीक है, अगर अस्सी परसेंट भी हम कवर करते हैं जिनमें हमारा हंड्रेड परसेंट हो उस पर कमांड, तो फिर आप पूरी तरीके से सेफ और सिक्योर हैं अपनी फाइनल लिस्ट में नाम आने के लिए। प्रीलिम्स और मेंस की बात तो अलग है, बस आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी होनी चाहिए, हर एक टॉपिक पे पकड़ होनी चाहिए, बेसिक्स आपका काफी मजबूत होना चाहिए। सिंपल क्वेश्चन ही देखिए आपका एग्जाम में पूछा जाता है, कोई भी ऐसे बड़े क्वेश्चंस नहीं आते जो आपको सोचने पे मजबूर कर दें। दो चार क्वेश्चन हटा दो तो हम कहाँ कह रहे हैं सौ में सौ में पढ़ के जाना। सौ में सौ अगर कोई दावा भी करता है कि हमने सिलेबस कवर कर लिया है, वो भी सौ में सौ क्वेश्चन करके नहीं आ सकता, ये भी तथ्य है, ठीक है। तो हम क्यों उस चीज के पीछे पड़े, तो हमें अच्छे तरीके से अपना जो सिलेबस है जितना हम कर सकते हैं उसको बेहतर बना लें, ठीक है। कुछ बेसिक्स बुक्स हैं, रेफरेंस बुक्स हैं, उनको अच्छे से पढ़ जाइए, अच्छे से उनको रिवाइज कर जाइए मल्टीपल टाइम्स। जितना टाइम्स आप रिवाइज करेंगे, जितने क्वेश्चंस आप करेंगे, उतना ही आपके लिए बेहतर होगा, उतना ही क्वेश्चन पे आपकी पकड़ होगी।
और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए क्या होने वाला है, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन के साथ साथ आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। ठीक है, क्वेश्चंस मॉक्स ज़्यादा से ज़्यादा लगाना, क्योंकि वही आपको बताएगा कि आप कितना पानी में हैं, आपका लेवल क्या है। ठीक है, कितना क्वेश्चन आप कर ले रहे हैं, पढ़ने को तो आप पढ़ ले रहे हैं अच्छे तरीके से, कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी भी हो गई एकदम बढ़िया, लेकिन अगर क्वेश्चन उससे रिलेटेड पूछा जा रहा है, आपके सामने सेंटेंस वाइज क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, ओनली वन <laughs> या ओनली टू, इसमें आप तो गड़बड़ तो नहीं कर दे रहे हैं। तो ये सब कब होगा, ये चीजें, ये डर भी कब खत्म होगा और इसके थ्रू आपका कॉन्फिडेंस लेवल कैसे बढ़ेगा, जब ज्यादा से ज्यादा आप क्वेश्चंस करेंगे, सामना करेंगे, एनालिसिस करेंगे, क्रिटिकल थिंकिंग करेंगे, ठीक है, क्वेश्चंस के साथ, ठीक है, एनालिटिकल थिंकिंग करेंगे, तो सारी चीजों का समावेश ही आपको क्या करेगा, एक बेहतर क्वेश्चन हल करने वाला इंसान बनाएगा। तो अब देखा जाए तो गिना गिना आपके पास जो बचे हुए आपका समझ ही लीजिए, अभी तो अक्टूबर स्टार्ट हुआ तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर तीन महीना इधर, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, ठीक है, तो सात महीना ये आपका मई ऐसे ही चला जाएगा, छब्बीस मई को पेपर ही है, तो वही सात आठ महीने जो आपके पास रह गए हैं, तो इनको किस तरीके से यूटिलाइज करना। अगर आप एकदम अभी बिगिनर ही हैं तब भी बहुत कुछ आपके हाथ से नहीं निकल गया है। कितने लोगों को देखोगे तो, तो ठीक है, छः महीने में कर लिए, चार महीने में कर लिए, कैसे करें आठ महीने में तैयारी। तो यहाँ पे हम यही देखने वाले हैं, सटीक, ठीक है, सही बात करेंगे जो आपके लिए उचित होगा। यहाँ पर ऐसी बातें नहीं होंगी कि ये बुक पढ़ लो वो बुक पढ़ लो। यहाँ पे तो हमारा टारगेट अब अगला आठ महीना है, तो इन आठ महीनों में हम वो कौन-कौन से बुक्स पढ़ेंगे, वो कौन-कौन से नोट्स पढ़ेंगे, हमारी रणनीति क्या होगी कि हम पूरी तरीके से अपने आप को उस लेवल पे ले जाके खड़ा कर दें कि हर एक क्वेश्चन तो एटलीस्ट सामना कर सके। फिर वो हमारा डिसीजन होगा कि हमें अटेम्प्ट करना है और किन-किन क्वेश्चंस का सही जवाब देना है। ठीक है, तो हम बात करेंगे एक एक सब्जेक्ट की। सबसे पहले हम उठाएँगे आपकी हिस्ट्री। ठीक है, हिस्ट्री आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स में से एक है। तो हिस्ट्री को अब सबसे बड़ी बात आती है कितने दिन में हमें फिनिश करना है, टारगेट क्या होना चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले आप अगर हिस्ट्री उठाते हैं तो हिस्ट्री को आप मान लीजिए कि आपको एक महीने में तीनों हिस्ट्री आपको खत्म करनी होगी। तीनों हिस्ट्री मतलब आपका समझ लीजिए कि एंशियंट हो गया, फिर उसके बाद मेडाइवल हो गया, देन मॉडर्न हो गया, और इसी के साथ ही आर्ट एंड कल्चर वाला पोर्शन भी आपके साथ जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो इसको चार भाग में भी अगर बांट ले तो कोई गलत नहीं होगा। आर्ट एंड कल्चर भी काफी वेटेज रखता है और काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी प्रिपरेशन।
तो सबसे पहले आप अगर वेटेज के हिसाब से देखना चाहें तो मॉडर्न सबसे पहले अगर खत्म करना चाहें तो मॉडर्न ले सकते हैं, या फिर एंशिएंट खत्म करना चाहें हैं तो मुश्किल से 10 दिन से 15 दिन के भीतर आप पूरा एंशिएंट हिस्ट्री आपको खत्म करना होगा। ठीक है, इसके लिए आप आराम से ओल्ड एनसीईआरटी उठाइए। ठीक है, ओल्ड एनसीईआरटी आर एस शर्मा, और उसके साथ साथ आप रेफरेंस बुक भी कोई एक ले सकते हैं, क्योंकि सारी चीजें नहीं मिल पाती हैं एनसीईआरटी में भी, तो रेफरेंस बुक आपको क्या कर देता है, कंप्लीट प्रिपरेशन करने में काफी बेहतर रोल प्ले करता है। ठीक है ना, तो ये आपका क्या हो जाएगा, एंशिएंट हिस्ट्री हो जाएगा। इसके साथ साथ इसके साथ साथ एमसीक्यू इससे रिलेटेड प्लस पीवाईक्यू भी आपको करना है। इससे पता चलेगा क्वेश्चन का लेवल कैसे आने वाला है, क्वेश्चन का दायरा कैसे रहने वाला है। पढ़ने को तो पढ़ लिया आप उठा के, लेकिन पता ही नहीं क्वेश्चन किस तरीके से आपको फेस करना है, किस तरीके से क्वेश्चन आएगा, क्या बन पाएगा हमसे या नहीं, तो ये चीज आपको बताएगा। और जब आपको लगेगा कि नहीं उतना बेहतर नहीं हो पा रहा है, तो फिर से एक बार, जब एक बार आप अच्छे से दो बार इसको पढ़ चुके हैं उस पिछले 10-15 दिनों में, तो अगर आपसे क्वेश्चन नहीं बन रहा है तो आप देखो हमारे अंदर कमियां कहां थी, दिक्कतें कहां थी, फिर उसके बाद आप फिर से एक बार पढ़ो, वो चीज दूर हो जाएगी और फिर आपसे क्वेश्चंस बनने शुरू हो जाएंगे। ठीक, एकदम बेसिक क्वेश्चंस रहेंगे। तो फिर ऐसा तो है नहीं कि हमने उस एडवांस लेवल की पढ़ाई नहीं की, तो बेसिक्स जो क्वेश्चन बन रहे हैं तो बेसिक्स आपसे अपेक्षा है, जहां कमियां हैं वहां पे आप अपना सुधार कीजिए। ठीक है, फिर उसके बाद आप मेडाइवल अभी फिलहाल छोड़ दीजिए। कितने बच्चे से आप मिलेंगे, टॉपर से मिलेंगे, बहुत सारे बच्चों से मिलेंगे, मेडाइवल कितने लोग तो पढ़ते भी नहीं है। ठीक है, कभी कभार एक आध क्वेश्चन आ गया, दो क्वेश्चन आ गया, तो इसमें हमें बहुत ज्यादा एफर्ट नहीं करना है। ठीक है, फिर हमें सीधा मॉडर्न पे आ जाना है, या आप लाइन से भी चलना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, मेडाइवल की एनसीईआरटी आप उठा लीजिए सतीश चंद्रा की और उसको पढ़ डालिए, दो चार दिन में खत्म कर दीजिए, या पांच दिन, एक हफ्ते आप ले सकते हैं। ठीक है, एक हफ्ते मैक्सिमम आप लेके इसको फिनिश कर लीजिए। तो एंशिएंट एंड मेडाइवल का हो गया, इससे रिलेटेड क्वेश्चन देख लीजिए। इसमें मेनली आप क्या देखेंगे, मुगल हो गया आपका, ठीक है, मुगल का पूरा मुगल कोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह आपका पढ़ना पड़ेगा। तो ये सबसे रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर आर्किटेक्चर वगैरह से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं। ठीक है, पेंटिंग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लेते हैं मुगल वगैरह से। तो मेडाइवल के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको आपको देख लेना है। ठीक है, अगर आप थॉरली पूरा पढ़ लेना चाहते हैं तो ये बहुत अच्छी बात है। फिर हम आएंगे मॉडर्न में, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो मॉडर्न में बिपिन चंद्रा आपको पढ़ना ही पढ़ना है, और उसके साथ बिपिन चंद्रा से आपके बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे। और फिर रेफरेंस बुक में जिसका कोई तोड़ ही नहीं है वो है आपकी स्पेक्ट्रम। ठीक है, इसके इधर उधर आपको जाने की जरूरत ही नहीं है, जितनी बार इसको पढ़ सकते हो उतना पढ़ लो। इधर आपका कितना हो गया पंद्रह, और इधर एक चार पांच दिन बीस दिन या पंद्रह दिन में अगर दोनों खत्म कर लेते हो तो बहुत अच्छा। तो इसको अगले पंद्रह दिन बीस दिन मैक्सिमम इसको आपको फिनिश कर लेना है। ठीक है, तो स्पेक्ट्रम सबसे मस्ट मस्ट आप समझ के रखिए, ठीक है। उससे आगे पीछे कुछ नहीं, एक बार में नहीं समझ में आया दूसरी रीडिंग कीजिए, तीसरी रीडिंग कीजिए, लेकिन इस पे पकड़ बनाइए। अगर कोई हिस्ट्री का क्वेश्चन आपको कोई कह दे अरे ये वाला क्वेश्चन तो स्पेक्ट्रम से नहीं उस बुक से आया था, तो हाँ ठीक है, आने है, आना है आने दो। कुछ क्वेश्चंस हमारे हाथ में नहीं है, कुछ एक आध क्वेश्चन की वजह से हम बेसिक बुक या मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बाइबल की तरह हम ट्रीट करते आए हैं लक्ष्मीकांत स्पेक्ट्रम, इन सबको नहीं छोड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि हमारा 80-90%, मोर देन 90% चीजें यहीं से कवर हो रही हैं प्रीलिम्स मेंस में, तो हम एक क्वेश्चन के लिए क्यों एक राइटर की अलग से बुक पढ़ें, क्या जरूरत है, हम इसी को ही अपना 100% बनाएँगे। तो ये चीज आपको सोच के रखना होगा, विश्वास रखना होगा, फेथ रखना होगा अपने रिसोर्सेस पे। Limited resources, multiple times revision, multiple times उसको पढ़ो, उसी में ही आपकी भलाई है, ठीक है। तो इसके साथ भी वही पीवाईक्यू, एमसीक्यू, ये सब पूरा आपको अच्छे से पढ़ लेना है। मेंस के भी साथ साथ देखना होगा, क्योंकि प्रीलिम्स मेंस एक साथ ही चलता है। अगर कोई कहे भैया भाई सिर्फ प्रीलिम्स ही देख रहा हूं, मेंस आगे देखूँगा, तो ये भी एक तरीके से मूर्खों वाला बात तो नहीं हो सकता, लेकिन कहीं ना कहीं देखा जाए तो ज्ञान की थोड़ा कमी नजर आ रही, समझदारी की कमी थोड़ा नजर आ रही है। क्यों? क्योंकि दोनों साथ साथ चीजें चलती हैं। अब कोई टॉपिक सिर्फ प्रीलिम्स से क्वेश्चन बन गया तो वही क्वेश्चन आपसे मेंस में पूछ लिया तो वही आंसर तो लिखोगे, उसी से रिलेटेड लिखोगे, थोड़ी चीजें और एक्स्ट्रा आप एलोबोरेट करोगे चीजों को और बेहतर करोगे। लेकिन क्रक्स तो आपका मेन जो पढ़ाई की हो प्रीलिम्स के समय <laughs> 70-80% तो प्रीलिम्स का योगदान रहेगा जब मेंस की आंसर राइटिंग करोगे। और मेंस में भी तो 20-30% ही तो जुड़ता है, 30% जान लो प्रीलिम्स का पूरा मेहनत प्रीलिम्स के हिसाब से अगर पढ़े हो 30% 20% ही रहता है जो आदमी कहता था मेंस पढ़ रहे हैं। इसलिए देखो कहा जाता है प्री कम मेंस, ठीक है। तो दोनों आपको साथ में ही प्रिपरेशन करनी होगी, तो उसी हिसाब से पढ़ोगे तो आपकी क्षमता भी बढ़ेगी सोचने की, समझने की, क्वेश्चंस को फेस करने की, ये सब सारी चीजें। तो इस तरीके से हम हिस्ट्री खत्म करेंगे एक महीने का टारगेट रख के, ठीक है। अगर हम अक्टूबर अभी से शुरू कर रहे हैं तो अक्टूबर भर या आपका 4-5 नवंबर भी लग जाए, एटलीस्ट आपको हिस्ट्री फिनिश कर लेनी। फिर उसके बाद बारी आएगी आपकी पॉलिटी ले लीजिए, ठीक है ना। तो पॉलिटी के लिए तो भाई सिर्फ और सिर्फ एक ही बुक है जो आपको आँख बंद करके विश्वास कर लेना है और उसको पढ़ डालना है, लक्ष्मीकांत सर की बुक, ठीक है। उससे बेहतर कोई ऑप्शन नहीं है और उससे बेहतर और कोई आपके पास सोर्स भी, अल्टरनेट सोर्स भी नहीं है। अगर देखा जाए तो है तो बहुत आपके देखते हैं लोग 50 चीज आपके रिकमेंड कर देंगे, सुभाष का से पढ़ लो, ये पढ़ लो, वो पढ़ लो, संविधान का अलग पहले कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ लो, तो यार इतना तो हमारे पास टाइम नहीं है, ठीक है। टाइम होता भी तो हम इसी को ही मल्टीपल टाइम्स पढ़ते, ठीक है, इससे रिलेटेड आपके अगर साथ साथ करंट भी अगर साथ साथ लेके चलते रहोगे ना, तो अलग से आपको करंट के लिए ज्यादा समय नहीं देना पड़ेगा। जैसे कोई आप पॉलिटी में पढ़ रहे हो कोई चीज, ठीक है, कोई टॉपिक उठा के पढ़ रहे हो, तो करंट सिनेरियो से उसके जो आजकल के समय चीजें चल रही, करंट इवेंट वगैरह में कोई कानून आ रहा, कोई बिल आ रहा है, तो क्योंकि एग्जाम में भी उसी डायनेमिक फॉर्म में ही क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा। ठीक है, मान लीजिए एकदम स्टैटिक पोर्शन ना उठा के करंट से जोड़ दिया, तो दोनों चीजों को आप इंटीग्रेट करके चलने चलोगे तो वो आपके लिए काफी बेहतर होगा। ठीक है, तो पॉलिटी के लिए नो डाउट आपका लक्ष्मीकांत प्लस करंट अफेयर इससे रिलेटेड जो चल रहे हैं। ठीक है, पॉलिटी के बाद फिर आप किस पे जाओगे, पॉलिटी के बाद ज्योग्राफी उठा लो। ठीक है, तो जियो के लिए सबसे अच्छी बुक आपके लिए कोई अभी एकदम बड़ी वाली बुक जीसी लियोंग नहीं उठाना है, और ना आपको साबिंद्रा सिंह वगैरह कुछ लोग प्री के लिए पढ़ लेते हैं, <laughs> मेंस के लिए भी पढ़ लेते हैं, ऑप्शनल के लिए जबकि काफी लोग के लिए ही बना है। ठीक है, तो वहां पे हमें जाना ही नहीं, सिर्फ और सिर्फ सबसे पहले आपको क्या उठाना है, एनसीईआरटी से बेहतर कुछ है ही नहीं। इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी, फंडामेंटल ऑफ जियोग्राफी, फिर उसके बाद ट्वेल्थ क्लास में आप देखोगे आपका ह्यूमन ज्योग्राफी वाली बुक है, फिर पीपल एंड इकोनॉमी वाली बुक है, इन सबको आपको फिनिश कर लेना है ओनली एनसीईआरटी। एटलस भी देखते रहिए, जीसी लियोंग ही बेहतरीन बुक में से एक मानी जाती है, उसको अगर आप पढ़ सकते हैं तो आप उसको जरूर कवर कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो भाई एनसीईआरटी से नहीं बन पाएंगे आपसे, तो वो आपका एक एलाबोरेट पूरा एक कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आपकी पूरी कर देगी। ठीक है, फिर ज्योग्राफी के बाद आप किधर कदम रखेंगे, इकोनॉमिक। ठीक है, इंडियन इकोनॉमी, इकोनॉमिक्स वाला जो आपका है, तो बेसिक्स के लिए भी आपको एनसीईआरटी अगर आप पढ़ लेंगे ना, दोनों क्लास की माइक्रो एंड मैक्रो, पतली पतली एकदम बुक्स हैं, तो उससे काफी कुछ आपका क्लियर हो जाएगा। और कुछ सिलेक्टेड वीडियोस हैं मुनाल सर के, अगर आपको नोट्स मिल जाते हैं, प्रतीक सर के हिस्ट्री में अगर आपको कहीं से पुरानी पीपीटी वगैरह मिल जाती है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके किताब से ज़्यादा बेहतर आपके लिए रिसोर्स हो जाएंगे अगर आप इनका प्रतीक सर का मॉडर्न हिस्ट्री वगैरह का अगर आपको मिल जाए, और मृणाल सर का अगर इकोनॉमी का मिल जाए तो काफ़ी बेहतरीन है आपके लिए, आप उसको ले सकते हैं, पीडीएफ वगैरह अवेलेबल है। तो इससे आपके बेसिक्स कवर हो जाएंगे इकोनॉमी वाले सेक्शन में। और उसके साथ बाकी अगर आपका जो बचा खुचा रह गया है और ज़्यादा बेहतर करना चाहते हैं और बेहतर करना चाहिए भी, तो फिर आपको रमेश सिंह सर की बुक पढ़ लेनी चाहिए। ठीक है, ये चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी इससे। ठीक है, रमेश सिंह प्लस मृणाल सर के वीडियो, बाकी जो करंट सिनेरियो में चीज़ें चल रही हैं उसको आपको क्या करना है, इसको खुद से जोड़ लेना है, ठीक है। तो इकोनॉमी का भी काम आपका हो गया। उसके साथ साथ छूटना नहीं चाहिए, हर एक सब्जेक्ट का क्वेश्चंस पीवाईक्यू प्लस एमसीक्यू भी करते रहना है। कॉन्फिडेंस लेवल जब तक नहीं बढ़ेगा, जब तक आपका क्वेश्चन नहीं बनेगा, तब तक आप खुद को ये नहीं समझोगे हाँ मैं कर सकता हूं, वो चीजें तभी आएंगी, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। तो हमारा क्या हो गया, इकोनॉमी भी हो गया। अब बारी आ जाती है आपकी इन्वायरमेंट, ठीक है। Environment and science and tech भी आपका इसी के साथ साथ आप कर सकते हो। तो ज्योग्राफी आपने पढ़ा, उसमें कितनी चीजें आपके इन्वायरमेंट में भी एक दो चैप्टर वहां पे भी मिल जाता है, और उसके साथ साथ इन्वायरमेंट के लिए अलग से आपको अगर शंकर आई ए एस वाली सर्कल की बुक पढ़ लेंगे तो आपके लिए एक लेवल बन जाएगा। बहुत कुछ यहां से क्वेश्चन सीधे आ जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट और काफी बेहतरीन बुक्स में से एक है इन्वायरमेंट के लिए, ठीक है। साइंस एंड टेक के लिए जो करंट आपका देखते हैं द हिंदू से, आप अगर रीडर हैं साथ साथ तो आपके लिए कोई दिक्कत नहीं है, वहां से आपके काफी क्वेश्चंस कवर हो जाते हैं। अगर आप डेली रूटीन आप लर्नर हैं हिंदू के, तो साइंस एंड टेक जो प्रेजेंट सिनेरियो में चल रहा है आज के समय में, चंद्रयान हो गया, आदित्य एल वन हो गया, इनसे क्वेश्चन आने की पूरी पॉसिबिलिटी है, ठीक है। जो करंट में आपके लॉन्च वगैरह होते रहते हैं साइंस एंड टेक में, नैनो टेक में, तो ये सब आप ध्यान देते रहिएगा और पूरे अच्छे तरीके से ना हो इसका सेल्फ नोट्स भी बनाते रहिएगा, ठीक है। तो वो आगे भी काम आएंगे रिवीजन में भी और आपका यहाँ पे इसकी तैयारी में भी। फिर उसके बाद बारी आ जाती है करंट अफेयर्स की, ठीक है। तो करंट अफेयर्स के लिए बस यही कहना है कि अभी से ही इसके टच में आपको रहना होगा, एग्जाम जब तक खत्म नहीं हो जाता, ठीक है। न्यूज़पेपर आपके लिए मस्ट है, चाहे हिंदू हो आपका या तो इंडियन एक्सप्रेस हो, और उसके साथ साथ कोई मंथली मैगजीन के भी आपको टच में रहना है। हर महीने उसको जो जो इंपॉर्टेंट उसमें आपको लगे, सब कुछ इंपॉर्टेंट भी नहीं रहता, ठीक है। तो उसमें जो इंपॉर्टेंट पोर्शंस हैं, एडिटोरियल्स हैं, इन सब सारी चीजों को आपको अच्छे से पढ़ना है। उसके साथ साथ उसके साथ साथ चाहे ये आपको मंथली देख लीजिए, कोई सिक्स मंथली भी आती है, तो मंथली आपके लिए बेहतर रहेगा कि हर महीना आप एटलीस्ट करंट अफेयर्स में टच में रहेंगे, नेशनल इंटरनेशनल जो इवेंट्स हैं, ठीक है। सिक्स मंथली भरोसे रहोगे, छह महीना आएगा या अंतिम में आएगा तब पढ़ लेंगे, तो वो नुकसानदेहक हो सकता है। क्यों? क्योंकि एक बार में सारी चीजें आप नहीं गेन कर पाओगे। अब आप उठा लिए साल भर का करंट अफेयर, सोचे कि एक बार में ही हो जाएगा, तो चीजें एक बार में कैसे सारी आप सीख लोगे, या कैसे आप सारा पूरा रजनीकांत तो हो नहीं कि एक बार में सारी चीजें पढ़े और आपके दिमाग में सब कुछ बस गया। तो अभी से टच में रहोगे तो चीजें आपके दिमाग में रिकॉल होती रहेंगी, और वो चीजें देखा करोगे घुमा फिरा के, वो चीजें अक्सर आपके, चाहे वो न्यूज़पेपर का आर्टिकल हो, चाहे वो मैगजीन में आपको कंटेंट मिल रहा हो, वो होता कोई भी क्राइसिस कोई चल रही हो या कोई नेशनल इंटरनेशनल इवेंट चल रहा हो तो देखो वो डेली का अक्सर अखबार में खबरें आती रहेंगी, मैगजीन में आपको उससे रिलेटेड खबरें मिलेंगी, तो आप टच में रहोगे, उस पर चर्चा होती रहेंगी, ग्रुप डिस्कशन दोस्तों में होता रहेगा, तो वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो करंट इवेंट्स, करंट अफेयर को आपको अभी से लेके ही एग्जाम तक लेके चलते रहना है, ठीक है। साथ साथ आपको अपना रूटीन भी बनाना है। क्या होगा हमारा डेली का टारगेट, सिर्फ और सिर्फ नहीं कि 20 घंटा 18 घंटा पढ़ ही रहे हो, लिस्ट में दे दिए हो खुद को, आज 18 घंटा लाइब्रेरी में हमने समय बिताया, सुबह गए 8 बजे, रात में आए 12 बजे, तो कितना देर वहां बिता रहे हो ये मैटर नहीं करता, कितना देर खुद को दे रहे हो ये मैटर करता है। यानी सही में आपने कितना देर पढ़ा। पढ़ो 4-6 घंटा 8 घंटा ही, लेकिन जितना देर पढ़ो उतना बेहतर तरीके से पढ़ो, गेन करो, ठीक है। जबरदस्ती लेके बैठे नहीं रहना है, घंटों में खुद को काउंट नहीं करना है। आप अपना टारगेट डेली का सेट कीजिए कि कितने घंटे हमें देना है। अगर हिस्ट्री उठा लियो तो हिस्ट्री को कितना देर देना है, उसके साथ साथ खुद स्टैटिक ना हो जाओ, 8 घंटा कम से कम मिनिमम पढ़ना है तो 8 घंटा लगातार हिस्ट्री ही पढ़ते रहो, करंट अफेयर को देते रहो, क्योंकि इसको आपको साथ साथ लेके चलना है, ठीक है। ऑप्शनल भी सब्जेक्ट आपके पास है, 1 घंटा 2 घंटा उसको दे दो, 2 घंटा मिनिमम दे दो, उसका सेल्फ नोट्स बना लो और उसके साथ साथ खुद भी उसका रिवाइज करते रहो, तो वो धीरे धीरे आपका देखो थोड़ा थोड़ा ही खत्म होता रहेगा। जीएस का पोर्शन आपका खत्म होता रहेगा, करंट अफेयर होता रहेगा, और लास्ट बट नॉट लीस्ट <laughs> क्या हो गया आपका सीसैट। भाई साहब, एक ऐसा आपका पेपर जो आप तो इसको हल्के में लेते हो लेकिन ये बर्बाद कर देता है। लोग इसको ईगो पे ले लेते हैं, अरे आराम से हो जाएगा, हम तो इंजीनियर बैकग्राउंड से हैं, शुरू आईआईटी दिल्ली के रहने वाले, आईआईटी दिल्ली में पढ़ने वाले, ठीक है, दिल्ली के रहने वाले, आईआईटी दिल्ली में पढ़ने वाले, ये सब हमारे लिए क्या है, मार देंगे 200 में 200, और जबकि पता चलता है फेल हो जाते हैं भाई साहब। नॉन बैकग्राउंड आपके अगर इंजीनियर नॉन इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के हों तो चलो ठीक है, या उनका रहा ना हो, मैथ से ताल्लुकात ना रहा हो, आपके टेक वाले बैकग्राउंड से रहे हों और उनको पूरा विश्वास रहा हो हम मार देंगे, वो भी गड़बड़ हो जाता है उनका भी। बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं। तो इसको हल्के में नहीं लेना है। अगर आप न्यूज़पेपर अच्छे से पढ़ रहे हैं तो समझ लीजिए आपका आरसी तैयार हो रहा है। आपको बेसिक्स सिंपल नॉलेज है, अगर क्वांट की टेंथ क्लास ट्वेल्थ क्लास तक ही अगर आप मैथ्स से पढ़े हो या मैथ्स में बेसिक्स भी रहे हो तो आसानी से क्वेश्चंस कर सकते हैं, चाहे डीआई से रिलेटेड क्वेश्चन हो, क्वांट से, अलजेब्रा से, बेसिक न्यूमरेसी से, सिंपल क्वेश्चंस आते हैं, व्यवहारिक क्वेश्चंस आते हैं, ऐसे हाई लेवल के क्वेश्चन पूछता ही नहीं। आसानी से अगर एक सामान्य समझ हो तो आप आराम से क्वेश्चंस कर सकते हैं। तो वो चीज कीजिए।
ठीक है, सेट्स बनाइए, क्वेश्चंस कीजिए। तो अभी से इसमें भी लगे रहेंगे तो आगे आपको ज्यादा दिक्कतें नहीं आएंगी। खासकर iquanta तो भाई इसमें माहिर ही है, एप्टीट्यूड में, आरसी में, बीआरसी में, <laughs> ठीक है, आप समझ ही रहे हैं। तो यहाँ की जो फैकल्टी होगी वो आपके लिए तो बस रामबाण का काम करेगी, जो सी सैट जो सबके लिए काफी दिक्कतें आती हैं, तो ये कोर्स तो आपके लिए ज्वाइन करना तो एक तरीके से बहुत ही लाभकारी होगा। बाकी जो जीएस का पोर्शन है उसके लिए हम आपकी मदद करते ही रहेंगे। तो पूरा कंप्लीट आपके पास टीम है, कंप्लीट पैकेज है, उसको भी ज्वाइन कीजिए। और यहाँ पे जो चीज़ें हम आपको बताए वो भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, जरूर इसको फॉलो कीजिए। बाकी हमारा काम है गाइडेंस देना, मेंटरिंग करना। आपको चुनना है किस तरीके से, क्योंकि हर एक इंसान की तैयारी अलग होती है। गोल तो आपका सेम ही है, लेकिन अब हम कह रहे हैं एकदम रात में सुबह एकदम छह बजे से उठ के रात में आठ बजे तक पढ़ो, पता चला दिन में आप पढ़ ही नहीं पा रहे, रात में पढ़ते हैं। तो ये आपको देखना है कब पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कितने में हम, कुछ लोग देखो आठ दस घंटा बारह घंटा में कोई चीज समझ पाते हैं, कवर कर पाते हैं। एक अगर टारगेट सेट कर दें, आप क्या पता चार घंटे में पढ़ लो, कोई क्या पता दो दिन में पढ़ ले। तो जैसे भी आप कवर करना चाहो, जैसे पढ़ना चाहो, जब पढ़ना चाहो, कोई बाउंडेशन आपको नहीं लेना है, कोई टेंशन नहीं लेना, कोई लोड नहीं लेना। बस आपका टारगेट होना चाहिए, हमें उसको खत्म करना है अपनी जिम्मेदारी समझ के। कोई दुनिया में आपको मोटिवेट नहीं कर पाएगा, कोई वीडियो नहीं कर पाएगा, किसी का भी चाहे भगवान लेवल का टीचर हो, चाहे हम जैसा सामान्य हो। आप जब तक अपनी जिम्मेदारी नहीं लोगे कि आपको करना है, तब तक कोई नहीं आपको आगे बढ़ा सकता। ठीक है, तो इस मंत्र को भी आपको ध्यान में लेके चलना है। सेल्फ मोटिवेट आपको होना है, मुझे फिनिश करना है अपना सिलेबस, मुझे टारगेट अचीव करना है, मुझे घिसना है। अभी मेहनत कर लोगे तो आगे का रास्ता आपका क्लियर है, नहीं तो फिर वैसे घिसते रहो घिसते रहो, समय बीत जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। तो छोटी-छोटी चीजों को ध्यान में रखिए और अपनी प्रिपरेशन को जारी रखिए। हम आपके साथ जुड़े रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि बहुत सारे लोग इससे फ़ायदा ले सकें। Thank you to all of you, good luck, take care.